नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। किसान प्रदर्शन को लेकर सरकार और किसान नेताओं के बीच छठे दौर की वार्ता हुई रद्द। जी हां, केंद्र सरकार ने प्रदर्शन कर रहे 40 किसान यूनियनों के नेताओं के साथ बुधवार को होने वाली छठे दौर की महत्वपूर्ण वार्ता रद्द कर दी है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और कुछ नेताओं के बीच मंगलवार रात को ही बातचीत के विफल रहने के बाद किसानों ने सरकार के साथ वार्ता करने से इनकार कर दिया है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के एक प्रवक्ता ने पीटीआई से कहा कि किसान यूनियन के नेताओं के साथ आज की वार्ता रद्द कर दी गई है। कृषि बिल पर किसान नेताओं को केंद्र का लिखित 20 पन्नों का प्रस्ताव मिला। किसानों ने कहा, हम प्रस्ताव को पढ़ेंगे, फिर इस पर चर्चा के बाद कोई फैसला लेंगे। जी हां, कृषि कानूनों को लेकर घमासान अब और बढ़ गया है। दरअसल केंद्र और किसान नेताओं के बीच बात बनती नहीं दिख रही है। सरकार जहां किसानों की बात मानने को तैयार नहीं दिख रही है, तो वहीं किसान भी अपनी मांग पर अड़े हुए हैं। इसी बीच केंद्र की मोदी सरकार की तरफ से किसानों को 20 पन्नों का लिखित प्रस्ताव दिया गया है। किसानों का कहना है कि हम पहले इसे पढ़ेंगे, फिर कोई फैसला लेंगे। आपको बता दें, कृषि बिल को लेकर मचे घमासान के बीच सिंघु बॉर्डर पर किसान नेताओं को भारत सरकार का प्रस्ताव मिला है। इसे लेकर भारतीय किसान यूनियन के प्रदेश अध्यक्ष मंजीत सिंह ने कहा कि हम प्रस्ताव को पढ़ेंगे, फिर इस पर चर्चा करने के बाद ही कोई फैसला लिया जाएगा। प्रस्ताव लगभग 20 पन्नों का है। किसानों की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि वो केंद्र का प्रस्ताव देख रहे हैं, लेकिन उनकी मांग सिर्फ तीनों कृषि कानूनों को हटाने की है। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना को मिली मंजूरी, खर्च होंगे 22,810 करोड़ रुपए। जी हां, केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में कई अहम फैसले लिए गए हैं, जिसमें केंद्र सरकार ने आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के लिए 22,810 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। इस योजना से देश के अंठावन लाख पचास हजार कर्मचारियों को फायदा होगा। इस योजना का मकसद कंपनी जगत को नई नियुक्तियों के लिए प्रोत्साहित करना है और रोजगार मुहैया कराना है। कैबिनेट के फैसलों के बारे में मीडिया को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री संतोष गंगवार ने यह जानकारी दी है, जिसमें उन्होंने बताया कि इस योजना के अंतर्गत मौजूदा वित्त वर्ष में एक हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए खर्च होंगे। वहीं पूरी योजना में साल 2020 से 2023 की अवधि के दौरान कुल 22,810 करोड़ रुपए खर्च होंगे।
महाराष्ट्र में शरद पवार ग्रामीण समृद्धि योजना होगी लागू, तीन साल में दस हजार करोड़ रुपए होंगे खर्च, उद्धव सरकार लगा सकती है इस पर मुहर। जी हां, महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी सरकार शरद पवार ग्रामीण समृद्धि योजना को लागू करने की योजना बना रही है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी प्रमुख शरद पवार के नाम पर ही यह योजना मनरेगा के संयोजन में शुरू की जा रही है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाली महाविकास आघाड़ी की सरकार इस पर राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में इस पर फैसला लेने वाली है। मिली जानकारी के मुताबिक प्रस्तावित महत्वाकांक्षी शरद पवार ग्रामीण समृद्धि योजना के कार्यान्वयन के लिए रोजगार गारंटी विभाग नोडल विभाग होगा। महाराष्ट्र सरकार का दावा है कि इसे लागू करने से ग्रामीण अर्थव्यवस्था में बड़ा बदलाव आएगा, ग्रामीण लोग सशक्त बनेंगे। इस योजना का उद्देश्य ग्रामीण और शहरी विभाजन को पाटना भी है। राजस्थान पंचायत चुनाव में बजा बीजेपी का डंका, कांग्रेस को लगा तगड़ा झटका। जी हां, राजस्थान में जिला परिषद और पंचायत समिति के चुनाव में बीजेपी को बड़ी जीत हासिल हुई है, जबकि कांग्रेस को झटका लगा है। राज्य के जिला परिषद के चुनाव में 636 सीटों में से तीन सौ तिरपन सीटें बीजेपी ने जीती है, तो वहीं पंचायत समिति की 4371 सीटों में से 1990 सीटें बीजेपी को मिली हैं। 21 जिला परिषद में हुए चुनाव में 14 में बीजेपी को स्पष्ट बहुमत हासिल हुआ है, जबकि कांग्रेस को केवल 5 जिला परिषद में कामयाबी मिली है। बीजेपी ने राजस्थान पंचायत चुनाव में मिली कामयाबी को नए कृषि कानूनों के समर्थन से जोड़ा। पार्टी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि राजस्थान के पंचायत चुनाव के ढाई करोड़ वोटर में ज़्यादातर किसान रहे हैं। इससे पता चलता है कि उन्होंने कृषि कानूनों को समर्थन दिया है।